और डंबल के साथ परफॉर्म करने के एक दो अडवांटिजिस हैं एक तो आपको रेंज आफ मोशन ज्यादा मिल जाती है असलाम अलेकुम वेलकम बैक तो सेटो प्रिजेंट स्टोन यूर बोड़ी यस वी अफ गॉट अनदर एपिसोड पॉर यू और आज की एपिसोड में हम चेस्ट को ट्रेन करने जा रहे हैं और चेस्ट की एक कॉमन एक्सराइस को हम परफॉर्म करेंगे जिसका नाम है साथिं परफॉर्म कर सकते हैं और और फॉर्म के साथिं करिस सकते हैं और यह आपकी फोर्ड फोर्ड इन से अपकी अगेन होती आपकी आपके अवरॉम कर्ठाड में ने आपको हाल कर और आज की आपईसोड बे मेरे साहँ संफाट हैं सन्यी भाई !वेल्कम जली मू mayonnaise陆 तो इस एक्सराइज को परफॉर्म करने के लिए आपको चाहिए एक फ्लैट बेंच उसके बाद बार्बल और उसके बाद आप इसके ओपर लेड़ जाएंगे अब सबसे पहले हम पोश्चर की बाद करें ना तो आपने अपने बेंच पर लेड़ जाना है बेंच पर लेड़ बेक अगर आपकी फ्लैट होगी तो आपकी बेड़ फॉर्म है आपने बेक में एक आर्च बनाना है आर्च मतलब आपकी जो लोर बेक वाला एरिया ना उसमें आपके गैप होना चाहिए इसके बाद शोल्डर ब्लेड को आप रीटर्ट कर लें चेस्ट आपने आउट कर ल अब पोस्चर के बाद हम बात करेंगे कि आपने ग्रिपिंग ऐसे करने है शोल्डर के थोड़ा सा बाहर से आप करें मौडरेट ग्रिप करें बहुत अदा वाइड या बहुत अदा क्लोज ना करें कि बहुत अदा क्लोज में एंचन ट्राइसप में आजाती है चेस्ट में आपको टंशन ही नेधा जाता है! आपकी ग्रिपिंग ही इंड तो आपड़ मेंड आपको संवे डाप साथ होगी औरृजियर कोड़ा हो ऊज़े तो आपको कौफि होप आपको पर प्रसराइब औरृण के नोचाए हूं में कहां बाद करें की रेंगा करें रेंड एक वेटू लिफ्ट करने के बाद यहां से आपने स्टार्ट करना है और भी आपका निपल्स परफ्टर भाया है अब जब आप रैट बेंच को परफॉर्म कर रहे होंगे ना तो रॉड आपका निपल्स पर आना चाहिए यह परफेक्ट रेंज ओफ मुशन है थैंक यू सनी भाई तो जिन लोगा गोल मास गेन करना है ना उनके लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है क्योंकि आपकी स्टैंड भी बढ़ती है और आपकी चैस्ट भी ग्रो होती है अब इस एक्सरसाइज को आप डंबल के साथ ही परफॉर्म कर सकते हैं गढ़न के साथ परफॉर्म करने के एक दो आडवन्टिस हैं एक तो आपको राइंज औफ मोशन ज्यादा मिल जाती है क्योंकि जब आप रॉड से परफॉर्म कर ने है तो चैस्ट पे लेक्लाग जाती है लेकिन डंबल के साथ एक टोडी की ज्यादा मिल जाती है कि यह आपको में एक साइड होती है कि इस्टरार टीन कोणद्ध के लिट कर रहे हैं यहाद पर लिब्स के और हरुठ है डो की बाइड से दूल कर रहे हैं तो आपको मैलन का hij औरी कुछ लूगं की राइड lawnbourne यह लेफट चोटी होती हैं और कुछ की राइट उपर होती है तो आप इसमिल में बैलेंस की अफ निछे करने कि लिए आप डूबल से भी परफॉर्म जिआ गरें अब हम आपको इस exercise को डम्मल से परफॉर्म करके दिखाते हैं इसमें सबसे पहले आप अपने डम्मल को अठा लें अब ये परफेक्ट रेंज आफ मुशन हैं ये परफेक्ट रेंज आफ मुशन है ये देखें इनको एक्ष्टर रेंज आफ मुशन मिल रिग है अब इस exercise को परफॉर्म करते विः अपने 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 मेक्शोर करना है कि अब इस ये शोर्डर्स आपके इस स्टेट ही होने जी आपने इल्बॉस को तोड़ा सब इनवर्ट करर के परफॉर्म कर अना है ये साथ चार सेट 10 रेपिटिशन के और राओड के साथ तेन सेट 10 रेपिटिशन और रेपिटिशन के मेरी चेस्ट के लिए काफी एफेक्टिव है और मेरी चेस्ट ने काफी ग्रोगी है तो वियर हर बोडी डिफेंट है अब तीन सेट के साथ 12 ब्रेस इनके लिए मनें रखनफ बर्टछ बेसे कि अपने पर्फेस्ट के नियृज प्रिसर पर्फर्म करना है और कि आपने चेस्ट और के और ऐसमола करना सब्सक्राइ बर्टछ के भर्फिक रखें, अच्छी डाइट रखें, एक्सराइज करते रहें, फिट रहें, ला हापिस